Hey welcome back, मैं हूं मानिक पाइक और आप सीख रहे हैं Google Ads tutorial in Hindi class में आपका खुद का लैंग्वेज हिंदी में बिल्कुल आपको सीखने को मिलेंगे step by step Google PPC AdWord class. और यहाँ पर मैं ज्यादा से ज्यादा डीप लर्निंग देने के लिए मैं कोशिश करता हूँ। और आप जान सकते हैं फ्रेंड, अगर आप पहले बार वीडियो देख चुके हो तो वहां पर जो मेन टॉपिक था कि आपका जो टारगेटिंग है। तो फ्रेंड, कोई भी एक ऑडियंस को टारगेटिंग करने से पहले आपको ऑडियंस को रिसर्च करना पड़ता है। अगर आप ऑडियंस के बारे में रिसर्च नहीं करेंगे, आपको जो टारगेट लोकेशन, वो लोकेशन के बारे में आपको पास ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है, तो आप ऑनलाइन के द्वारा कोई भी प्रोडक्ट आप सेल नहीं कर सकते। तो यहाँ पर मेन जो गोल है कि how to sell my product in online. हाँ दोस्तों, मैं आपको सिखाऊंगा कैसे आपका जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट आप ऑनलाइन से सेल कर सकते हो। तो my product cell करने के लिए आपको क्या करना होगा, मतलब आपका जो प्रोडक्ट है वो ऑनलाइन से सेल करने के लिए आपको कुछ तरीका और कुछ ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना होगा। नोट करने की बात यही है कि आपको ये देखना होगा कि आप एड कैंपेन करने से पहले, आपको प्रोडक्ट सेल करने से पहले आप कैसे तरीके से एक्शन प्लान बनाते हो, आपको जो टारगेट है वो आप कैसे डिसाइड कर पाते हो, राइट। तो ये वीडियो आप पूरा देख लीजिए। मैं यहाँ पर कुछ टॉपिक में आपको साथ लेकर आया हूँ। जैसे अगर मैं यहाँ पर आपको ये बोलूं कि जो प्रोडक्ट सेल करने के जो तरीका है ऑनलाइन के द्वारा, इसके हजारों रीजन है, हजारों ऑप्शन है। मैं यहाँ पर ये छोटा सा छोटा इंफॉर्मेशन मैं आपको पास शेयर करके पूरा इंफॉर्मेशन मैं आपको साथ शेयर नहीं कर सकता हूँ, because ये एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है और सेल करने के बहुत सारे तरीका हो सकते हैं। पर मैं आपको छोटा सा छोटा इंफॉर्मेशन देकर धीरे धीरे मार्केटिंग की क्लास में आपको सिखाता रहूंगा। तो आप जानते हैं कि मैं एक प्रोफेशनल डिजिटल मार्केटर हूं, जहां पर आपको AC, S M, PPC, Google ads, ये सारे चीज के लिए मैं आपको सर्विस देता हूं। अगर आपको जरूरत है तो इस नंबर पे आप कॉल करके या व्हाट्सएप करके मेरे से बातचीत कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, मेन जो टॉपिक है कि कैसे आप एक प्रोडक्ट ऑनलाइन से सेल करने से पहले आपको कौन सा जो मेन टॉपिक है वो आपको समझना होगा। तो देखिए, मैंने पहले बार रखा है कि आपको सिलेक्शन लोकेशन, अब कौन सा लोकेशन के अंदर आप सिलेक्ट करना चाहते हो आपको प्रोडक्ट सेल करने के लिए, राइट। तो फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहता हूं। मान के चले आपने फोटोग्राफी करना चाहते हो, राइट, और आप जिस लोकेशन के आप फोटोग्राफी करना चाहते हो, अगर वहां पर ज्यादा से ज्यादा ऑडियंस को आप रिसर्च कर लेंगे तो देखेंगे कि ज्यादा से ज्यादा लोग ऑलरेडी मैरिड है, राइट। तो वेडिंग फोटोग्राफी करने के लिए उन लोगों को पास ऐसे ऑप्शन नहीं होते। पर हाँ, यहाँ पर और एक चीज ध्यान देने की बात यही है कि वेडिंग के टाइम पे सिर्फ फोटोग्राफी नहीं चलते, उसके बाद भी उसका जो मैरिज एनिवर्सरी है वहां पर भी आपको एक फोटोग्राफी करने के मौका मिलता है। पर आप चाहते हो कि पहली बार जो शादी करे उसके लिए आप टारगेट बनाना चाहते हो, तो इसीलिए आपको ऑडियंस जो है और आपको जो सिलेक्टेड लोकेशन है, ये लोकेशन सिलेक्ट करने से पहले आपको पहले ये जानना होगा कि आप कौन सा लोकेशन के अंदर आपको वेडिंग फोटोग्राफी कैंपेन चलाना चाहते हो। और जब भी आप कैंपेन चलाएंगे तो आपको ये भी नॉलेज होना चाहिए कि वहां पर ज्यादातर ज्यादा लोग अभी तक मैरिड है या अनमैरिड है। तो फ्रेंड आपको ये थोड़ा सा एक चीज क्लियर हो गया कि अगर आप कोई भी लोकेशन के अंदर कोई भी प्रोडक्ट सिलेक्ट करो तो क्या वो प्रोडक्ट सेल करने से पहले उन लोगों को पास ये सारे प्रोडक्ट है या नहीं। जैसे मैं वेडिंग फोटोग्राफी सेल करना चाहता हूँ तो वहां पर सारे लोग मैरिड है। मान के चलो आप टीवी सेल करना चाहते हो तो ऑलरेडी लोगों के पास टीवी है और आप जो टीवी सेल करना चाहते हो ऑलरेडी वो लोगों के पास है। तो पहले आपको डिसाइड करना होगा कि आप जिस लोकेशन के अंदर आप प्रोडक्ट सेल कर रहे हो वो प्रोडक्ट सेल करने से पहले आपका लोकेशन के अंदर जो रिलेटेड आपको जो प्रोडक्ट है वो अवेलेबल है या नहीं। अगर लोगों के पास ऑलरेडी है तो आपका प्रोडक्ट क्या यूनिक है, लोगों को जरूरत है, प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। ये सारी चीज अगर आपको लगता है कि हाँ मार्केट में नया है, लोगों को प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, और आप अगर उन लोगों को दिखाना चाहते हो तो वो उसका पुराना टीवी बदलकर आपको जरूर वो टीवी खरीद लेंगे। तो ये लोकेशन नंबर वन। नंबर टू, आपने जो प्रोडक्ट लेकर आए हो मार्केट में, क्या ये जहां पर आप बेच रहे हो कि उन लोगों के बजट के हिसाब से है, पॉकेट बजट के शूट करते हैं? अगर लगता है कि हाँ ये पॉकेट बजट से सूट करते हैं तो आप जरूर उस लोकेशन चूज कर लीजिए, नहीं तो आप लोकेशन तो चूज कर लेंगे पर देखिए आपको प्रोडक्ट रिलेवेंट क्वालिटी जो है वो लोगों को पास है, वो खरीदने की लोकेशन भी है, परफेक्ट है, उन लोगों के पास नहीं है, पर आप जो प्रोडक्ट सेल करना चाहते हो वो एक्चुअली क्या है, उन लोगों को खरीदने के हिम्मत नहीं है। इसीलिए understand pocket budget for your client या योर लोकेशन, राइट। मैं एग्जांपल दे दूं, ओके। चलिए आप एक बीएमडब्ल्यू बेचना चाहते हो, राइट। बीएमडब्ल्यू बेचने के लिए आपने टारगेट लगाया कोई भी एक विलेज लोकेशन, और विलेज लोकेशन के ज्यादा से ज्यादा जानते हो कि वो मेहनत करके पैसा इकट्ठा करते हैं और उन लोगों के पास इतना ज्यादा पैसा नहीं होता है, इसलिए ज्यादा से ज्यादा लोग पुअर लोग जो है वो विलेज में रहते हैं। अगर आप देख जाए दो एक आपको ऐसा ही मिल जाएगा, पर वो बहुत कम है, ठीक है। तो वहां पर आपका अगर एड कैंपेन चलेंगे तो क्या आपको लगता है कि बीएमडब्ल्यू कार वहां पर सेल करना पॉसिबल होगा? हो सकते है वहां पर आपको कोई कार नहीं, नहीं है, मतलब वहां पर कार है ही नहीं, पर लोकेशन आपको लगता है कि हाँ यहाँ पर एक लोकेशन है, ऑडियंस भी जबरदस्त है, पर उन लोगों के खरीदने के लिए उसके पास पैसा नहीं है क्योंकि महंगा कार है बीएमडब्ल्यू। तो ये भी आपको जानना होगा कि आप जिस लोकेशन के अंदर आप पॉकेट बजट के हिसाब से एड कैंपेन चलाना चाहते हो, क्या वहां पर लोग ज्यादातर ज्यादा लोग खरीदने के तैयार है या नहीं, ओके। तो इसके बाद भी आते हैं कि ऑनलाइन जो है प्रीमियम ऑडियंस, पहले आपको जानना होगा कि प्रीमियम ऑडियंस कहाँ रहते हैं। आप ढूंढिए, अगर गांव में जाएंगे तो आपको प्रीमियम ऑडियंस नहीं मिलेंगे। ऐसा नहीं कि गांव के लोग मेहनत नहीं करते, मेहनत करते हैं जरूर, पर क्या है वो प्रीमियम ऑडियंस आपको प्रोडक्ट के लिए रिलेवेंट नहीं है। इसलिए क्या करना होगा, आप जानते हैं कि बड़ा शॉपिंग मॉल है जहां पर आपको बहुत महंगा महंगा प्रोडक्ट वहां पर सेल होता है। लो प्राइस के कोई प्रोडक्ट सेल होता ही नहीं है। तो वहां पर जो लोग विजिट करते हैं, वहां पर जाके जो लोग खरीदता है वो ज्यादा से ज्यादा प्रीमियम लोग है, क्योंकि उसके पास ज्यादा पैसे है और वहां पर जो महंगा प्रोडक्ट है वो भी खरीदने के लिए तैयार है। तो आप समझ रहे कि मैं एग्जाम्पल के द्वारा देता हूं, अगर आपको बिजनेस के लिए जो भी शूट लगता है वो प्रीमियम ऑडियंस आप डिसाइड कर लीजिए, राइट। तो आप समझ में आ गया। अब मैं और बता दूं, अगर आप एयरपोर्ट पे जाएंगे तो एयरपोर्ट में जाने के आप देख सकते हैं कि जो लोग टिकट खरीद कर ट्रैवल कर सकते हैं पांच हजार दस हजार के एक टिकट खरीद कर, तो आप उनको भी आपका ट्रैवल बिजनेस के जो एड्स है वो आप दिखा सकते हो, बिकॉज वो लोग टूर करना पसंद करते हैं। आपको और भी लोकेशन आपको सिलेक्ट करना होगा, जैसे मान के चलिए टूरिस्ट एरिया, टूरिस्ट एरिया में कोई दूसरा वाला प्रोडक्ट आप वहां पर दिखाने के लिए कोशिश करेंगे ट्रैवल पैकेज के हिसाब से, तो वो लोग टूर करते हैं तो आपको ये पता चलेगा। जो लोग व्लॉग वीडियो देखते हैं, मतलब व्लॉग वीडियो, वो वीडियो के अंदर भी आप एक डिसाइड करके आप ऑडियंस को टारगेट कर सकते हैं, राइट। इसके हिसाब से आते हैं monthly income. Friend, monthly income भी डिसाइड करते हैं कि आपको प्रोडक्ट के लिए खरीदने के लिए जरूरत है या नहीं। हो सकता है आपका प्रीमियम ऑडियंस, सारे के सारे चीज, उसका पॉकेट बजट सब कुछ ठीक है, पर उसका मंथली इनकम का ठीक है, ये जरूरत है, क्योंकि अगर पॉकेट इनकम आप समझ जाएंगे तो उसका मंथली इनकम है या नहीं है तो आपको जरूरत नहीं है, पर आप मंथली इनकम दिखा लीजिए। अगर गवर्नमेंट लोगों को आप टारगेट करेंगे तो आप जानते हैं गवर्नमेंट लोग जो जॉब करते हैं उन लोगों को पैसा इनकम होता है, उसका मंथली पॉकेट फ्रेंडली कोई भी प्रोडक्ट खरीदने के वो तैयार है, अगर आपको बिजनेस जो प्रोडक्ट है वो सेल करने के अगर तैयार है तो। एक नंबर। दो नंबर फ्रेंड, आप जानते हो कोई भी लोन देने से पहले आप डिसाइड कर लीजिए उसका मंथली इनकम थर्टी थाउजेंड या फोर्टी थाउजेंड या वन लाख है, तो ये आपको डिसाइड करना होगा। अगर आप बिजनेसमैन को टारगेट करेंगे तो मंथली इनकम उनको वन लाख ये भी कुछ बात नहीं है, ठीक है। तो आपको ये मंथली इनकम देखकर आपको प्रोडक्ट का सेल करने के तरीके से आप ऑनलाइन से टारगेट कर सकते हैं, राइट। क्लाइंट प्रोफेशनल एक प्रोफेशनल टाइप के होता है जो लोग ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट रिलेवेंट पसंद करते हैं। कुछ क्लाइंट होता है जो एजुकेशन पर्पस स्टूडेंट को अब अगर आपको ट्राई करेंगे तो उसका प्रोफेशन हो पढ़ाई करना, तो अगर कोई किताब कोई बुक्स ये सारे चीज अगर उन लोगों को टारगेट करेंगे तो वो आपको क्लाइंट के प्रोफेशन जो है उसका साथ रिलेवेंट मैच हो जाता है। अगर कोई क्रिकेट खेलना पसंद करते हैं तो उसको जो बैट्स है, जो मतलब जो मतलब जो क्या बोले जो, जो क्रिकेट खेल खेल दुनिया के जो प्रोडक्ट है तो वो उन लोगों को टारगेट करेंगे तो आपको ये सारे चीज आपको हो जाएगा। अब बात ये सारे चीज आपने सही तरीके से लेख लिया, जान लिया कि हाँ ये तो ठीक है, पर आपको जो प्रोडक्ट है ज्यादा से ज्यादा ऑनलाइन से बेच, बेचना चाहिए, राइट। तो ये सारे चीज अगर चलते हैं तो आपको ये भी देखना होगा कि ऑनलाइन एक्टिविटी कहां पर है, आपका ऑडियंस ज्यादा फेसबुक पे चल रहा है या गूगल पे चल रहा है या इंस्टाग्राम या यूट्यूब, ये सारे चीज आपको देखना होगा। तो ये सारे चीज अगर आप डाटा एनालाइज करेंगे और ये सारे चीज करने के लिए आप तैयार हो जाएंगे तो मैं आपको एक्यूरेट और हंड्रेड परसेंट प्रॉमिस करके बता सकता हूँ कि आपको प्रोडक्ट जरूर सेल होने वाला है। तो फ्रेंड ऐसा ही मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक और इसके साथ साथ गूगल एड्स ट्यूटोरियल आपको मिलता रहेगा पार्ट डे वीडियो, और मैं आपको मेहनत करके ज्यादा से ज्यादा डिजिटल मार्केटिंग के साथ साथ ऐसी ऐसे ppc गूगल एड और वेब डिजाइन और डिजाइन और डेवलपमेंट मार्केटिंग के ऊपर मैं और भी बहुत सारे वीडियो शेयर करते रहूंगा पर डे।
आपको सिर्फ एक ही काम करना है, मेरा जो वीडियो है सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है। अगर कोई भी क्वेरीज या आपको बिजनेस डील करना है इस नंबर से आप व्हाट्सएप करके या बातचीत करके मेरे साथ बातचीत कर सकते हैं। Thank you so much friend, आपने इंपॉर्टेंट टाइम दिया इसलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। चलते हैं नए एक वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।